सो गाइस, मुझे लेना था एक Formal shoes और मैं flipkart पर shoes चेक कर रहा था तो मेरी नजर गई इस वाले ब्रांड पर जिसका नाम है Louis stitch और इसके Formal shoes की जो एमआरपी थी वो काफी एक्सपेंसिव थी, eight thousand rupees, ten thousand rupees, twelve thousand rupees तक के shoes flipkart पर अवेलेबल थे और वो सारे ही shoes लगभग दो हजार रुपए से कम की प्राइस में flipkart पर मिल रहे थे। तो मैंने सोचा यार इसकी प्रोडक्ट डिटेल चेक की जाए और इसके रिव्यूज देखे जाए, तो मैंने इसके रिव्यूज भी चेक किए और रिव्यूज वहां पर सारे पॉजिटिव देखने को मिले। अगर आप इसकी पैकेजिंग देखेंगे तो यार पैकेजिंग तो काफी अट्रैक्टिव लग रही, तो मुझे लगा कि चलिए इसको ऑर्डर करना चाहिए और इसको रिसीव करके आपको भी रिव्यू देना चाहिए कि क्या सच में जैसे पैकेजिंग दिख रही है, बाहर से जैसा दिख रहा है, इसकी क्वालिटी भी क्या वैसे ही मिलती है या नहीं। Formal shoes मैंने ये वाला ऑर्डर कर दिया था और फाइनली ये मुझे आज रिसीव हो चुका है और आज के इस वीडियो में इसका कंप्लीटली अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू करेंगे कि क्या इसकी पैकेजिंग जितनी अच्छी है एक्चुअल में जो प्रोडक्ट है उसकी भी क्वालिटी आपको वैसे ही मिलती है या फिर ये सिर्फ एक दिखावा है। और इन shoes की जो एमआरपी है वो काफी ज्यादा एक्सपेंसिव है। अगर आप देखेंगे तो सेवन थाउजेंड रुपीज की एमआरपी वाला shoes मुझे ओनली मिला है फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज के आसपास की प्राइस में। तो चलिए जल्दी से करते हैं इसके अनबॉक्सिंग और देखते हैं इसकी क्वालिटी।
सो गाइस, इसके अनबॉक्सिंग की वीडियो मैंने ऐसे ही रैंडमली शो की थी, इसका रिव्यू करने का मेरा कोई मूड नहीं था, लेकिन मैंने इसको जब ओपन किया और ओपन करने के बाद में इसमें कुछ मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट मुझे जब देखने को मिला तो मुझे लगा कि यार इसके बारे में आपको भी बताना चाहिए और अवेयर करना चाहिए कि इस तरह की ब्रांड जो इतनी ज़्यादा एमआरपी के प्रोडक्ट सेल करती है ई कॉमर्स वेबसाइट पर, चाहे वो flipkart हो या अमेजन हो, और उसके प्रोडक्ट की क्वालिटी हमें अगर ऐसी देखने को मिले तो यार आपको भी उसके बारे में ज़रूर से बताना चाहिए। सो पैकेजिंग की बात करें तो ये तो नॉर्मल सी बॉक्स पैकेजिंग के साथ में प्रोडक्ट मुझे रिसीव हुआ है। उसके बाद में यहाँ पर इसको करते हैं ओपन और देखते हैं कि इसकी जो पैकेजिंग है वो कैसी मिलती है और साथ में हमें क्या-क्या और कंटेंट देखने को मिलते हैं इस बॉक्स में। तो चलिए बॉक्स को निकाल लेते हैं बाहर और देखते हैं इसकी एमआरपी और मैन्युफैक्चरिंग डेट की ये कब का shoes है। देख सकते हैं अक्टूबर 2022 की मैन्युफैक्चरिंग है और सिक्स ट्रिपल नाइन की एमआरपी है। तो चलिए इसको करते हैं ओपन और देखते हैं कि क्या क्या है इसमें। तो सबसे पहले मिलता है हमें इसका बिल, उसके बाद में यहाँ पर है हमारे पास में कुछ ग्रीटिंग्स जिसको मैं आपको बाद में बताऊंगा कि इसमें एक्चुअल में क्या है, और इसको रख देते हैं चलिए अभी फ़िलहाल के लिए और देखते हैं यहाँ पर हमें और क्या-क्या कंटेंट बॉक्स में मिलते हैं। और एक मिलता है ये प्लास्टिक का, देख सकते हैं फिटिंग के लिए, अगर आप नए shoes फर्स्ट टाइम पहनेंगे तो इसकी ज़रूरत आपको होगी shoes को फिट करने के लिए। उसके बाद देख सकते हैं कि यहाँ पर हमें मिलता है एक शू शाइन, उसके अलावा बॉक्स में कुछ भी नहीं है। ये शू शाइन भी हमें इसके साथ में देखने को मिल जाता है जिसके ऊपर Louis stitch ही मेंशन है। और यहाँ पर मिलते हैं हमें shoes एक कपड़े की पैकेजिंग में जो देखने में तो यार काफ़ी लग्जरियस लगता है। और देख सकते हैं यहाँ पर भी लिखा हुआ है लुइस स्टिच। तो निकाल लेते हैं shoes को बाहर और यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का फर्स्ट लुक मिलता है आपको in Louis Stitch formal leather shoes का। तो जिस रीजन की वजह से मैं ये वीडियो बना रहा हूँ वो भी मैं आपको आगे बताऊंगा। उससे पहले निकाल लेते हैं इसका एक और पेयर और इसको रखते हैं साइड में। तो निकाल लेते हैं इसको भी बाहर और देखते हैं दोनों को निकाल कर कि यहाँ पर जो आपको एक्चुअल क्वालिटी है वो कैसी मिलती है।
तो
अब देखिए इसको, इसकी फिनिशिंग आप देख के इसको नहीं कह सकेंगे कि यार ये सेवन थाउजेंड एमआरपी वाला shoes है। इसकी फिनिशिंग यहाँ पर देखिए कि कितनी खराब सी फिनिशिंग लग रही है और इसको मैं आपको आगे कंपेयर करके भी दिखाऊंगा दूसरे shoes से कि यार इसकी फिनिशिंग जो है वो कहीं से भी इसकी एमआरपी के लायक तो बिल्कुल भी नहीं है।
दूसरे
देख सकते हैं यहाँ पर किस तरह से इसकी फिनिशिंग आपको मिलती है जो देखने में यार बहुत ही खराब लगती है।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मुझे ये चीज जो इसकी है वो पसंद नहीं आई है। पता नहीं ये सेलर ने मुझे ओल्ड स्टॉक वाला सेंड किया है या क्या किया है। ओवरऑल यहाँ से भी इसकी क्वालिटी जो आप देखेंगे, इसकी फिनिशिंग जो देखेंगे इतनी ज्यादा अच्छी नहीं है। मेरे पास एक रेड चीफ का लेदर shoes है और Formal shoes, उसकी मैं आपको फिनिशिंग दिखाता हूं कि इसकी फिनिशिंग कैसी है। तो देख सकते हैं दोनों को आप कंपेयर कर सकते हैं कि यार इसकी फिनिशिंग और उसकी फिनिशिंग में आपको कितना डिफरेंस जो है वो देखने को मिलता है। तो ये है रेड चीफ की तरफ से आने वाला रेड चीफ का एक लेदर shoes जो कंप्लीटली नेचुरल लेदर से बना हुआ है। एक यार आप इसकी क्वालिटी देखिए और उसकी क्वालिटी आपने देखी कि किस तरह से उसकी क्वालिटी देखी, उसकी फिनिशिंग देखी, तो आपको साफ ही आइडिया लग जाएगा कि यहां पर आपको फिनिशिंग में देख सकते हैं इसकी जो फिनिशिंग है वो कितनी ज्यादा अच्छी है। लेकिन जो Louis stitch का जो shoes था आप यहां पर देख सकते हैं इसकी जो क्वालिटी है वो कैसी है। अब ये भी लेदर है वो भी लेदर है, लेकिन यहां पर आप देखिए यहां पर आपको वो रिंकल्स टाइप जो आपको देखने को मिल रहा था वैसा यहां पर और कुछ भी नहीं है। उसके अलावा इसकी जो फिनिशिंग है वो भी काफी ज्यादा अच्छी है। देख सकते हैं यहां पर इसकी फिनिशिंग देखिए आपको शोल में जो अटैच्ड है और वो उसके आपने यहां पर आप देख सकते हैं उसकी फिनिशिंग आपके सामने। उसके अलावा यहां अंदर से भी आप देख सकते हैं इसकी क्वालिटी जो है वो काफी ज्यादा अच्छी और देखने में भी काफी प्रीमियम लगता है। अब यार उसकी एमआरपी सेवन थाउजेंड रुपीज है और इसकी एमआरपी ओनली मैं आपको दिखाता हूं कि यहां पर आप देख सकते हैं टू फोर नाइन फाइव है, लेकिन फिर भी इसकी क्वालिटी काफी ज्यादा अच्छी है और उसकी सेवन थाउजेंड एमआरपी होने के बावजूद भी सेवन थाउजेंड रुपीज जितनी उसकी क्वालिटी मुझे नहीं लगी थी। वहां पर कंपनी ने वहां पर खाली पैकेजिंग में ध्यान दिया है, प्रोडक्ट की क्वालिटी एंड प्रोडक्ट की फिनिशिंग में बिल्कुल भी ध्यान नहीं दिया है। इसकी बात करें कि इसमें क्या है तो आपको दिखा देता हूं। इसमें कुछ कार्ड्स है जिसमें सबसे पहले ग्रीटिंग्स मिलता है, उसके बाद में यहाँ पर आपको देख सकते हैं इसके बैक साइड में और कुछ भी नहीं है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि get assured fifty rupees Paytm cashback, ये देख सकते हैं यहाँ पर आपको इसका रिव्यू करना है और अगर आप इसका अच्छा रिव्यू देते हैं तो fifty rupees twenty four hours के अंदर अगर आप रिव्यू करते हैं तो फिफ्टी रुपीज आपको पेटीएम कैशबैक मिल जाएगा। उसके अलावा यहाँ पर आपको लॉयल्टी कार्ड क्लब है जिसमें आपको देख सकते हैं कुछ इस तरह से कुछ मैसेज मिलता है और यहाँ पर आपको मिलता है क्यूआर कोड और इसके आपको ऑथेंटिसिटी कार्ड है ये, इससे आप ऑथेंटिसिटी इसकी चेक कर सकते हैं। साथ ही यहाँ पर आपको एक वारंटी कार्ड मिलता है जिसमें आप यहाँ पर देख सकते हैं वारंटी टाइप रिपेयर मिलती है, आर्टिकल नंबर्स वगैरह ये सारी डिटेल्स आपको इसके अंदर मिल जाती है। अगर इसके फाइनल रिव्यू की बात करें तो देख सकते हैं इसका इसकी स्टिचिंग भी यहाँ से निकल रही है और इतनी ज्यादा अच्छी क्वालिटी इसकी नहीं है। सो, इन्होंने पैकेजिंग पर तो काफी ध्यान दिया है लेकिन प्रोडक्ट की फिनिशिंग पर इतना ज्यादा ध्यान नहीं दिया है। तो I hope कि आपको इस वीडियो से कुछ हेल्प मिल पाएगी ये देखने में और समझने में कि यार इस तरह की ब्रांड्स के जो प्रोडक्ट्स होते हैं वो भी देख सकते हैं किस तरह की क्वालिटी के साथ में आपको मिलते हैं। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो यार जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और इन फ्यूचर भी इसी तरह की interesting, informative and useful videos के लिए अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो यार जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आगे आने वाली वीडियोस आप मिस नहीं करेंगे। तो मैं मिलता हूं आपसे अगली किसी ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो में। Thanks a lot for watching.